प्यारे व्यूअर्स, कैसे हो आप सब? और आपका welcome है आपके अपने चैनल जिसका नाम है fashion Next. आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि कुर्ती भी कई टाइप की होती है। फैशन में अपडेट रहने के लिए इनके टाइप को जानना भी ज़रूरी है। आप सभी टाइप की कुर्ती को जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें और वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए क्योंकि आप बाद में भूल जाते हैं। तो बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हाई लो कुर्ती। इस कुर्ती में फ्रंट में बैक की लंबाई बराबर नहीं होती है। इस स्टाइल में फ्रंट साइड की लेंथ बैक साइड की अकॉर्डिंग कम होती है। इस टाइप की डिज़ाइन की कुर्ती सिंपल होकर भी क्लासी नज़र आती है। फ्लेयर्ड कुर्ती। इस कुर्ती की हेमलाइन काफ़ी वाइड होती है। कंफर्ट और फ्री फील के लिए फ्लेयर्ड कुर्ती बेस्ट है। इसके फ्लेयर्ड डिज़ाइन की वजह से ये पहनने में काफ़ी कंफर्ट फील होती है। स्टाइल के साथ कंफर्ट के लिए आप इसे कैरी कर सकती हैं। फ्रंट स्लिट कुर्ती। ट्रेडिशनल कुर्तियों में थोड़ा ट्विस्ट देकर फ्रंट स्लिट कुर्ती को तैयार किया गया है। इस तरह की कुर्ती में आगे की तरफ स्लिट होती है जिससे इसका डिज़ाइन काफ़ी डिफरेंट हो जाता है। ये आपको एक यूनिक लुक देती है। ए लाइन कुर्ती। इस डिज़ाइन की कुर्ती अक्सर हर बॉडी टाइप पर सूट करती है। ये कमर तक टाइट होती है और हेम लाइन नीचे की तरफ आते आते घेरदार हो जाती है। स्टाइलिश लुक के लिए ए लाइन कुर्ती बेस्ट रहती है। डेली वेयर के लिए आप इसे आराम से कैरी कर सकती हैं। अंगरखा कुर्ती। इसको रैप ड्रेस के तौर पर भी जाना जाता है। इसमें एक डोरी होती है जिसे कुर्ती के एक साइड में बांधा जाता है। यह भी काफ़ी यूनिक डिज़ाइन है। इस तरह के डिज़ाइन की कुर्ती बनाकर भी आप अपने लुक को डिफरेंट बना सकती हैं। काफ्तान स्टाइल कुर्ती। काफ्तान या पांचों स्टाइल वाली कुर्ती का लुक बेहद स्टाइलिश होता है। ये दिखने में पांचों जैसी होती है, बस इसकी लंबाई पांचों की अकॉर्डिंग ज़्यादा होती है। अगर आपको फैशन में एक्सपेरिमेंट करना पसंद है तो इस स्टाइल की कुर्ती कैरी कर सकती हैं। टेयर्ड कुर्ती। इस तरह की कुर्ती की डिज़ाइन फ्रॉक जैसी होती है, बस इसे देखकर लगता है कि जैसे एक फैब्रिक के ऊपर फैब्रिक की कई लेयर्स हो। इस कुर्ती में भी हेमलाइन पर काफ़ी घेर होता है। इसका आइडिया आप दिखाए गए डिज़ाइन से लगा सकते हैं। Straight fit kurti. Office wear के लिए इस तरह की कुर्ती को बेस्ट माना जाता है। अगर आप स्लिम और लॉन्ग नज़र आना चाहती हैं तो आपके लिए इससे बेहतर ऑप्शन कोई नहीं मिलेगा। आउटडोर और प्रोफेशनल लुक के लिए आप इस तरह की कुर्ती कैरी कर सकती हैं।
शर्ट स्टाइल कुर्ती। इस कुर्ती में नेक के नॉर्मल डिज़ाइन की बजाय कॉलर बना दिया जाता है। इसमें बटन भी होती है। दिखने में शर्ट जैसी इस कुर्ती की लंबाई ज़्यादा रखी जाती है और ये आपको डिफरेंट लुक देने में काफ़ी हेल्प करती है। धोती स्टाइल कुर्ती। अगर आप इंडो वेस्टर्न स्टाइल में रेडी होना चाहती हैं तो धोती स्टाइल कुर्ती को ट्राउज़र या चूड़ीदार के साथ पेयर कर सकती हैं। इसका डिज़ाइन हाइलो कुर्ती व एसिमेट्रिक कुर्ती के डिज़ाइन का मिक्सचर होता है और ये देखने में काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश लगती है। जैकेट कुर्ती। इस तरह की कुर्ती के साथ जैकेट अटैच आती है। आप सिंपल कुर्ती कैरी करके अगर बोर हो चुकी हैं तो जैकेट स्टाइल कुर्ती को ट्राई कर सकती हैं। आप भी नए स्टाइल की कुर्ती कैरी करना चाहती हैं तो जैकेट स्टाइल कुर्तियों को ट्राई कर सकती हैं। असिमेट्रिक कुर्ती। दिखने में ए लाइन कुर्ती जैसी एसिमेट्रिक कुर्ती का लुक काफ़ी अलग होता है। इसकी लेंथ कहीं से भी बराबर नहीं होती है। इसका अंदाज़ा आप इन डिज़ाइन को देखकर लगा सकते हैं। ये भी आपको स्टाइलिश लुक देती हैं। anarkali kurti. Anarkali kurti frock style की होती है, जिसमें काफ़ी ज़्यादा घेर होता है। इसे ज़्यादातर टाइट फिट लोअर के साथ पेयर किया जाता है, मगर प्लाजो के साथ भी इसका लुक निखर कर सामने आता है। अनारकली आजकल बहुत ज़्यादा पॉपुलर ड्रेस है। लेयर्ड कुर्ती। इस कुर्ती को देखकर लगता है कि जैसे कुर्ती के ऊपर दूसरी कुर्ती पहन रखी हो। यह एक नॉर्मल स्ट्रेट कट और लॉन्ग कुर्ती ही होती है, बस इसकी हेमलाइन पर एक एक्स्ट्रा लेयर लगी होती है जो देखने में एक अलग ही लुक क्रिएट करती है। कुर्ता ड्रेस कुर्ती। ऐसे कुर्ते जिन्हें आप ड्रेस के तौर पर पहन सके, जिन्हें किसी लोअर वियर के साथ पेयर ना करना पड़े, कुर्ता ड्रेस कहलाते हैं। इनमें किसी भी तरह की स्लिट नहीं होती है। इनकी लेंथ मिडी से लेकर मैक्सी के बीच की रखी जाती है।